क्विक एंड इजी और बहुत ही टेस्टी सब्जी, जिसको कि आपने सोचा भी नहीं होगा कि हम इसमें ये एक चीज़ डालेंगे और इस सब्जी का स्वाद बिल्कुल ही अलग हो जाएगा। तो वीडियो को आप स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा।
इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन में ले लिया है दो से तीन टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो इसके बदले सरसों का तेल भी ले सकते हैं, पर आप उसको अच्छे से पका लीजिएगा। आधा चम्मच जीरा डालिएगा और दो से तीन मीडियम साइज़ के लंबे लंबे कटे हुए प्याज डालिएगा। प्याज डालने के बाद एक से दो सेकंड के लिए इसको सौटे कर लीजिए, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। और अब हम क्या करेंगे, इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। अगर आप लोग लहसुन नहीं खाते तो आप लोग सिर्फ अदरक का पेस्ट डाल सकते हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से हम इसको पाँच से छः सेकंड के लिए पका लेंगे। ये है फ्रेश हरी methi, जिसका कि टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, जिस कारण से ये सब्जी ना बिल्कुल अलग तरीके की बनती है। तो मैंने एक बड़ी वाली कटोरी भरकर फ्रेश हरी methi को बिल्कुल बारीक बारीक काट कर उसको इसमें डाल दिया है और प्याज और लहसुन के साथ ही मैं इसको इसमें भून लूँगी। इससे क्या होगा, इसका कड़वापन जो है हल्का सा ख़त्म हो जाएगा। तो अब हम इसको अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका ऑयल जो है ना थोड़ा अलग ना हो जाए। अब मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है, उसको रफली ही काट लिया है और इसको भी methi प्याज के साथ हम लोग जो है इसको भून लेंगे। साथ में ही मैंने स्लिट कर कर यानी कि एक हरी मिर्च की दो फाके कर कर लंबाई में इसमें डाल दिए हैं। आप चाहें तो मिर्ची का पेस्ट भी डाल सकते हैं और मिर्ची को स्किप भी कर सकते हैं। साथ में ही डाल दीजिए नमक। इससे क्या होगा, हमारे जो ये मसाले हैं ना जल्दी से भुन जाएंगे, तेल अलग हो जाएगा और बढ़िया सा जो methi है ना वो भी पक जाएगी। अब हम इसको अच्छे से पकाते हुए मेरे को चार से पाँच मिनट हो गए हैं और जो मसाले हैं ना अच्छे से पकने शुरू हो गए हैं। सबसे बड़ी बात होती है कि टमाटर अच्छे से पक जाना चाहिए। साथ में ही मैंने डाल दिया है इसमें हरा धनिया। हरे धनिया को भी इसी समय डाल दीजिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। देगी मिर्ची डाली है या कश्मीरी मिर्ची डाल लीजिए, रेगुलर मिर्ची डाली है। और साथ में ही डालूंगी मैं इसमें ये थोड़ा सा चाट मसाला, चाट मसाला नहीं, गरम मसाला, ये सूखा पिसा धनिया। और अब हम इस सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए अब हम इसको एक से दो मिनट पकाएंगे ताकि जो मसाले डाले हैं वो अच्छे से इसमें पक जाएं, कच्चापन नहीं आना चाहिए मसालों का। तो अच्छे से पक गया है, हल्दी नहीं डाली है और हल्दी डालनी भी नहीं है इसमें। अब हम इसमें डाल देंगे ये शिमला मिर्ची। तो इसको भी मैंने बहुत कोई लंबा या ऐसे नहीं काटा, नॉर्मल आकार के मैंने काट लिए थी शिमला मिर्ची। आप भी ऐसी कर लीजिए, तो जैसे भी आपको काटना हो। इस तरीके से डालने के बाद हम इसको हिलाकर दो से तीन मिनट के लिए इसको ढककर पका लेंगे, क्योंकि शिमला मिर्ची जो है ना बहुत ज़्यादा हमने सॉफ्ट नहीं करनी, हल्की सी क्रंची रहनी चाहिए और शिमला मिर्ची जल्दी पक भी जाती है। अब हम इसको अच्छे से हिलाएंगे और बढ़िया सा इसका कलर भी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे एकदम बढ़िया सा फ्रेश paneer. तो paneer के टुकड़े जो है आप अपने जैसे भी आपको करने हैं वैसे कर लीजिए, छोटे या बड़े। तो ये मैंने 250 ग्राम इसमें paneer भी डाल दिया है और शिमला मिर्ची भी 250 ग्राम थी। तो अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए इसको मिला लेंगे ताकि मसाले सारे paneer और शिमला मिर्ची में अच्छे से मिक्स हो जाए। और ढककर हम इसको फिर से दो से तीन मिनट बिल्कुल धीमी आंच पर इसको पका लेंगे। पकाना तो नहीं है, मतलब थोड़ा सा मसाले आपस में मिक्स हो जाएं। तो दो से तीन मिनट ही करा है मैंने। अब हम इसको खोल लेंगे और खोलने के बाद इसको फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद ये देखिए सब्जी का रंग देखिए बहुत बढ़िया आया है। और हल्दी बिल्कुल नहीं डालनी है आपने, क्योंकि हल्दी के बिना ही इसका कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्टी भी लगती है। अब ये मैंने बिल्कुल फ्रेश क्रीम है जो कि दो से तीन चम्मच ली है, ये डालिए। अगर आपने क्रीम नहीं डालनी तो आप इस समय फिटा हुआ दही भी डाल सकते हैं। तो क्रीम से पर इसका ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैंने दो से तीन चम्मच फ्रेश अमूल की क्रीम डाली है और अब मैं साथ में ही इसमें डाल दूँगी चाट मसाला। तो मैं इसमें आधा चम्मच चाट मसाला डालूँगी, जिससे कि ना इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। थोड़ा सा चटपटा सा ये बन जाएगी सब्जी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चाट मसाला भी डाल दिया है। डालने के बाद अब हम इसको एक से दो मिनट के लिए बिल्कुल खुले में और बिल्कुल धीमी आंच पर इसको पका लेंगे। तो अच्छे से भूनते हुए इसको एक से दो मिनट हो गए हैं और हमारी सब्जी ये देखिए एकदम रेडी है। कैसे साइड में से बिल्कुल हल्का हल्का ऑयल, हल्का हल्का पानी, तो इसमें पानी आपने एक बूंद भी नहीं डाला क्योंकि शिमला मिर्च में ऑलरेडी पानी होता है। तो अब हम इसको सर्व करके सर्व कर लेते हैं। और आप इसको किसके साथ खाएंगे ना मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मेरी किचन जो है ना ट्वेंटी फोर आवर्स खुली रहती है। तो ये सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी है। बताइएगा किसके साथ खाएंगे, चपाती के साथ, पराठे के साथ, आप इसको ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं, नान हो या तंदूरी रोटी हो, ये हर एक के साथ अच्छी लगती है, झटपट बन जाती है और बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी है। बनाइएगा, इंजॉय करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कैसी लगी।